Hi guys, welcome to my channel. So in this video we will discuss about sum of upper and the lower triangle. अब देखो हम इसमें कैसे करेंगे। देखो ये तुम्हें दिया हुआ है, इसने वैल्यू प्रोवाइड करी हुई है, राइट। अब इसमें कैसे है, n is equals to है तुम्हारे पास थ्री, मैट्रिक्स गिवन है ये वाला। अब हमने ऐड ऑन करनी है चीजें, ठीक है, अपर ट्रायंगल और lower ट्रायंगल को। पहले मैं तुम्हें समझा दूं अपर ट्रायंगल क्या है। ये है तुम्हारे पास अपर ट्रायंगल, लोअर क्या है, ये है तुम्हारे पास lower ट्रायंगल। क्लियर है? ओके। अब मैं ना ये मैट्रिक्स बनाया हुआ है, मैं तुम्हें समझाती हूँ कि कैसे ये चीजें तुम्हें बनानी है, राइट। ये टोटल मैट्रिक्स बना हुआ है, ठीक है। हम तुम्हारी टोटल रोज को जो ले रहे हैं वो ले रहे हैं आई और कॉलम को ले रहे हैं हम जे, ठीक है। रोज को आई ले रहे हैं नीचे वाले को और कॉलम को ले रहे हैं जे। अब देखो जब भी आई जे के इक्वल है, मतलब आई अगर वन जीरो है, जे जीरो है, ये वन है, ये वन है, तो तुम्हारा क्या है, अपर और लोअर दोनों में एड ऑन हो जाएगा। ये तुमने देखा, ठीक है। क्योंकि देखो अगर तुम्हें अपर ट्रायंगल की निकालनी है, उन्होंने ट्वेंटी नाइन लिख के दिया है ना, तो क्या आ गया, six plus five that is eleven, eleven plus four fifteen, fifteen twenty, twenty और ये टोटल हो गया नाइन, ठीक है। Twenty plus nine is equals to twenty nine, तो ये आ गया तुम्हारे पास। और lower ट्रायंगल की निकालनी है तो ये वाला, ये एड ऑन करके थर्टी टू आएगा। Hope the things are clear to you. अब देखो हमने दो फॉर लूप तो चला ली, ठीक है, दो फॉर लूप से ही बनेगा ना, हमेशा जो मैट्रिक्स होता है वो दो फॉर लूप से ही बनेगा। एक आई रो रिप्रेजेंट करेगा और कॉलम जे, तुम्हारा जे जो है वो कॉलम रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। अब देखो क्या चक्कर है, इन्होंने क्या बताया हुआ है कि तुम्हारा, ये मैं कोड तुम्हारे तुम्हें बता रही हूँ, टोटल कोड मैं तुम्हें बताऊंगी कैसे करना है। जब आई बड़ा है, यानी कि जब आई बड़ा है ये वाला, जब आई बढ़ता जाएगा, ठीक है, तो फिर क्या होगा, तुम्हारा ये चीज क्या है, lower ट्रायंगल में एड ऑन होती जाएगी। क्लियर है? आई बड़ा है या फिर इक्वल है तो lower ट्रायंगल में ऐड करते जाओगे। देखो मैं तुम्हें बताती हूँ, ये है वन, ये है जीरो, ठीक है, आई बड़ा है, I one is greater than zero, so ये तुम्हारे lower ट्रायंगल में आएगी। ये है टू, ये है जीरो, आई बड़ा है, ये है टू, ये है वन, आई बड़ा है, ये है टू, ये है टू, तो आई और जे इक्वल है, फिर भी lower ट्रायंगल में ऐड हो गए। I hope things are clear to you. तो मतलब जब भी तुम्हारा आई बड़ा है तो ये क्या है, lower ट्रायंगल में ऐड होगी, और उससे उल्टा जब भी तुम्हारा जे बड़ा है तो क्या है, अपर ट्रायंगल में एड ऑन होगी। सम काफी इजी है, ठीक है ये क्वेश्चन। अब मैं तुम्हें इसका कोड समझा देती हूँ। कोड क्या है तुम्हारे पास, ये अरे लिस्ट दी हुई है, अपर ट्रायंगल और lower ट्रायंगल तुम दो वैल्यूज ले लो जिसमें तुम सम मेंशन करोगे। अरे लिस्ट तुमने एक, ठीक है, ये अरे लिस्ट तुमने बना ली। अब इसमें क्या करेंगे, हम दो फॉर लूप चलाएंगे।
एक रो के लिए, एक कॉलम के लिए। अब मैंने तुम्हें बताया जब भी आई बड़ा होगा तुम lower ट्रायंगल में ऐड करोगे, जब भी जे बड़ा होगा तुम अपर ट्रायंगल में ऐड करोगे, ठीक है। अब ऐड करते करते तुम्हारे पास दो वैल्यूज बन जाएंगी और उसको तुम क्या है अरे लिस्ट में ऐड कर दोगे, ठीक है, और रिटर्न कर दोगे अरे, ठीक है। I hope the things are clear to you. तो ये तुम्हारा कोड है, तुम देख सकते हो, ठीक है, ये टोटल कोड है। Okay, so this was it. आज का क्वेश्चन बहुत इजी था। आई होप आपको क्लैरिटी जरूर मिली होगी। Thanks a lot for watching this video.